कोलकाता नाइट राइडर्स ने क्वाली फायर टू में दिल्ली कैपिटल्स को तीन विकेट से हरा दिया मैच काफी रोमा चक रहा और अब कोलकाता ने फैनल में जगे बना ली है और अब आइपिल का खिताब जीतने के लिए 15 अक्टूबर को चेन्ने सुपर किंग्स और कोलकाता नाइट राइडर्स की भड़त होगी जबकि चेन्ने सुपर किंग्स ने क्वाली फैर बन में दिल्ली कैपिटल्स को हरा कर फैनल में जगे बना ली थी महेंदर सिंग धोनी की धमा के दार पारी के दमपर चेन्ने ने दिल्ली को हराया था ये 9 भी बार है जब चेन्ने सुपर किंग्स आइपिल के फैनल में पहुंची है और चेन्ने सुपर किंग्स अब तक 3 बार आइपिल का खिताब जीत चुका है चेन्नेई ने सबसे पहले 2010 में आईपिल का खिताब अपने नाम किया था और दूसरी बार 2011, तीसरी बार 2018 में चेन्नेई ने आईपिल का खिताब अपने नाम किया था कोलकाता अब तक दो बार आईपिल का खिताब अपने नाम कर चुका है ये तीसरी बार हुआ है जब कोलकाता की टीम फाइनल में पहुंची है इससे पहले कोलकाता दो बार फाइनल में पहुंची थी और दोनों ही बार खिताब जीता था कोलकाता ने 2012 और 2014 में आईपिल का खिताब अपने नाम किया था क्या कोलकाता की टिम फानल में जीतेगी कॉमेंट करके जरूर बताएं